नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फाइव। तो यहाँ पे हमें एक rhombus दिया गया है ABCD, जिसमें हमें एंगल ए बी सी दिया गया है 56 डिग्री। तो हमें एंगल CAD की वैल्यू फाइंड आउट करनी है कि वो कितने डिग्री का होगा। तो जो एंगल CAD है ना, ये कैसे आ सकता है हमारा, यहाँ पे ये आ सकता है इस ट्रायंगल का यूज करके, ठीक है। देखो यहाँ पे जो एंगल ओ है ना इसका, ये होगा 90 डिग्री, क्योंकि इसके जो डायगोनल्स होते हैं rhombus के वो 90 डिग्री पे क्या करते हैं, कट करते हैं एक दूसरे को, तो ये तो 90 डिग्री आ जाएगा, ये 56 डिग्री, और यहाँ पे एंगल ए आ जाएगा, और जो एंगल ए आ जाएगा तो एंगल CAD भी आ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो डी ए है ना वो इसको बाइसेक्ट करता है। तो अभी इसको राइट कर लेते हैं हम। देखो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ in triangle, in triangle O A B, O A B, triangle O A B की बात कर रहे हैं हम इसकी, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूं एंगल ओ प्लस में एंगल बी एंड प्लस में angle A, it is equal to 180 degree, ठीक है। ये आता है हमारा किससे, angle sum property of triangle से, ठीक है। तो यहाँ पे एंगल ओ कितना है, ये है 90 डिग्री, ठीक है। तो 90 डिग्री क्यों है, मैंने बता दिया था अभी आपको कि इसके डायगोनल्स किस पर इंटरसेक्ट करते हैं, 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं, इसलिए जो एंगल ओ है यहाँ पे ये 90 डिग्री का रहेगा। बी कितना है, ये है 56 डिग्री। एंगल ए हमें निकालना है तो 180 डिग्री आए। इन दोनों को प्लस करेंगे तो यहाँ पे कितना बनेगा, ये, ये बन जाएगा 6 और 9 और 5 14, 146 डिग्री प्लस में angle A it is equal to 180 degree. तो एंगल ए कितना आ जाएगा यहाँ से, ये आ जाएगा 180 में से 146 डिग्री को माइनस करके, तो ये रहा मेरे पास 10 में से 6 गए तो 4, 7 में से 4 गए तो 3, तो 34 डिग्री आ गया एंगल ए। एंगल ए बोले तो इसमें एंगल बी ए ओ, ठीक है, एंगल बी ए ओ हमारे पास आया है 34 डिग्री। अब देखिए बी ए ओ इतना है हमारे पास 34 डिग्री, तो सी ए डी भी तो 34 डिग्री होगा, ठीक है। So angle C A D is equal to 34 degree. Reason लिख देंगे यहां पे क्यों, क्योंकि जो डी ए है वो एंगल ए को बाइसेक्ट करता है, तो लिख देंगे D A bisects angle A, ठीक है, इसलिए इसकी वैल्यू होगी 34 डिग्री।